हर एक व्यक्ति को घर से निकलने से पहले टैग लगाना पड़ेगा अपने उपर कि मैं कहां जा रहा हूँ मैं स्कूल जा रहा हूँ, मैं पड़ने जा रहा हूँ, मैं मार्केट जा रहा हूँ हर एक व्यक्ति को टैग लगाना पड़ेगा क्या कोई ऐसा लौ आने वाला है जी क्या कोई ऐसा लौ आने वाला है तो कहां बात करेंगे इसके बारे में अख़बार का पांच मिनट में सार ये तो सुनी लिया 28th October में आप सब का स्वागत सो सबसे पहले कल के सवाल का जवाब 22nd Law Commission के चेर्मेन कौन है साब क्यूज में क्यूं दुबारा आया है साइमल्टेनियस इलेक्शन के बारे में इलेक्शन कमिशन के साथ बैठक करिया है नहीं राइट देन विच इंस्टिटूशन लांच्ट मीडियम टर्म स्ट्राटजी नोन आज उतकर्स 2.0 किसने करा जी लांच आपने बताना है मुझे कॉमेंन सेक्शन में आय विल लेट यू नो इन दे नेक्स्ट सेशन देन सर फैक्स बहुत सारी न्यूज है आज आर्बिया ने मोबी क्विक के जैक पे को पेमेंट एग्रिगेटर होने के लिए अलाओ कर दिया है को पढ़ने के लिए अडवाईजरी बोर्ड बनाया यू एन के सेक्टरी जनरल ने गुची एरे साब ने सेक्टरी जनरल ने अडवाईजरी बोर्ड बनाया थर्टी नाइन बंदों का इसमें शरद जी इंडियन मेंबर भी है यह क्या करेगा एई-आई की अडवाईजरी बोर्ड देन जी ओ स्पेस फाइबर सर जी ओ स्पेस फाइबर इंडिया का फर्स्ट सैटलाइज बेस्ट इंटरनेट ब्रोड बेंड सप्लाई होगा इसमें क्या फैदा होता है सर सैटलाइट से आप वहाँ भी इंटरनेट पहुंचा सकते हैं जहां पर टावर नहीं लगाए जहां पारे सो रिमोट लोकेशन पर यह जी ओ स्पेस फाइबर इंटरनेट पहुंचा देगा डें सर डाक पैटन जो मारी जिनदगे में भी आ जाते है डाक पैटन को बस्ट करने के लिए डाक पैटन बस्टर बनाया है इंडिएन सरकार ने की E-commerce में इवन कोचिंग में भी होना चाहिए शाए दिन e-commerce में जो dark patterns यूज़ करते हैं manipulate करने के लिए उनको पढ़ने और tackle करने के लिए hackathon कराई जाएगी then Mike Johnson Mike Tyson भी Mike Johnson अब होंगे sir US के speaker जो speaker अटा दिये गए थे उनकी जगा Mike Johnson ने ले लिए then sir शौर या दिवस की बात करना तो बहुत ही खुशी की बात है कि Indian soldiers इस दिन कश्मीर में land करे थे 1917 में और तब इन्होंने पाकिस्तानी forces को माहा से भगा छोड़ा था खदेर छोड़ा था so this was शौर या दिवस when Indian soldiers landed in कश्मीर then sir editorial जो बात कर रहे थे tag लगा के घूनना पड़ेगा ऐसा शायद whatsapp के लिए news में आ रहा है so whatsapp पे end to end encryption होती है इसका मतलब कि आप अपने let's say boyfriend, girlfriend या भाई, बहन जिसको भी message भेज रहे है वो totally encrypted है वो सिरफ आप और जिसको भेज जा है वो पढ़ सकते हैं बाकियों के लिए वो एक तरह से readable नहीं है but crime होने लाइक जैसे कि भाई दंगे हो रहे हैं या कोई terrorist आप अज में बात कर रहे हैं तो उनके messages पढ़ने के लिए सरकार ने का है कि whatsapp और ऐसे intermediaries बताएं कि कहां से ये message शुरू हुआ था किसने शुरू करा था tracing origin so इसको क्या problems बताई जा रही है कि first originator एक तो defined नहीं है दूसरी बात आपने देखा होगा कि आप जब whatsapp पे message forward करते हैं forward करते हैं तो सामने वाले को forwarded लिखाता है suppose मैंने आपको message बेज़ा आपने अपने brother, mother, father किसी को भी forward कर दिया वहां लिखाएगा forwarded right so आप originator नहीं होगा because मैंने बेज़ा था आपने forwarded बेज़ा then second thing क्या होगा जी second idea क्या है आप forwarding ना यूज करते हुए मेरे message को copy करें and जिस कोई भेज रहे भाई बैन को उसमें paste करके भेज दे so क्या अब आप originator होगे because आपने forwarding नहीं यूज करा so article लिखने वाले madam बोलता है कि इतनी सारी technicalities में क्या होगा unsuspecting आम आदमी फस जाएगा और जो expert होगा वो हर जगा forwarded यूज करके बच जाएगा एक तो ये problem other issues जी काफी सारी चीज़ें undefined है कि कब सरकार messages पढ़ा सकती है originator ढूण सकती है जैसे कि public order violate हो public order कहीं भी defined नहीं है so ऐसी चीज़ों का misuse हो सकता है and footprint revolution rule जो ये originator का rule है कि कहां से आ रहा है ये right to privacy जो एक fundamental right है उसको बहुत बहुत गंदे से infringe कर देगा sir so बहुत सारे issues है originator rule में ध्यान रखना किस से related है तो हम ये कहना चाहते है we therefore may be only one step away from opening the floodgates of message traceability और messaging apps का काम भी पंद हो जाए शायद और privacy तो खतम हो ही जाएगी इसलिए हम कह रहे है कि शायद the ill has surpassed the the remedy has surpassed the ill यही आज का keyword है sir कि remedy कब ill को ही surpass कर जाती है let's say आपको कोई बमारी होगी इलच से बुखार हो गया फीवर अब आप इलाज करने गए आपको थोड़ा सा सीर दुख रहा था वहाँ कोई बाबा बैठा था और बाबा तांत्री की ने आपको 500 कोडे मार दिये बाइसा भी इतना तो मेरे सीर में निदर था आपने मुझे तना मार दिया तो ये कोई लाज सोड़ी हो आए तो आपने बमारी से भी गंदी चीज कर दी तो आपने बमारी से भी गंदी चीज कर दी और ये यहाँ पर कीवर्ड में क्यों यूज़ है because e-governance में बहुत बरी ऐसा हो रहा है जैसे WhatsApp originating rule में भी हुआ है हो सकता है right so you can use this in e-governance and essays please keep on noting down these keywords बहुत काम आने वाले हैं बहुत नंबर आने वाले हैं और हम साथ में लबसना जाने वाले हैं अखवार का पांच मिनट में सार ये तो सुनी ले आ जैहिंद